Good morning everybody. आज का हमारा टॉपिक है वायरसेस, वायरॉइड्स एंड लाइकेन्स। तो इसमें से हम लोग जो है अपने टॉपिक का फर्स्ट पार्ट वायरसेस की स्टडी आज हम करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। हम में से सभी को कॉमन कोल्ड जैसे डिजीजेस या इस तरह की प्रॉब्लम्स से हम सभी ने जो है सफ़र किया होगा या टाइम टू टाइम जो है सफ़र करते हैं, कॉमन कोल्ड या फ्लू। तो इनसे जो हम सफ़र करते हैं एक्चुअली हम जानते हैं या हमें फिर पता है कि ये जो वायरसेस होते हैं वो किस प्रकार का हमारे ऊपर प्रभाव डालते हैं। हम कॉमन कोल्ड या फ्लू से जब अफेक्टेड होते हैं तो ये हमें एक्सपीरियंस है, हमें पहले से प्रीवियस नॉलेज है कि ये जो, अ, वायरसेस हैं वो हमारे ऊपर किस प्रकार का इफेक्ट डालते हैं, even if we don't associate with our condition. कहने का मतलब ये है कि इस इफेक्ट को हम जानते हैं, भले ही हम इससे एसोसिएट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, बट इसका हमें जो है एक्सपीरियंस है कि ये जो वायरसेस हमारे ऊपर इफेक्ट करते हैं तो कॉमन कोल्ड या फ्लू से जो सफ़र करते हैं उसके बारे में हमें जो है एक्सपीरियंस है कि किस प्रकार की प्रॉब्लम्स इसमें हमें आती हैं। एक्चुअली जो कॉमन कोल्ड होता है उसको कॉज करने वाला वायरस है, उसको हम कहते हैं राइनो वायरस। राइनो वायरस जो होता है वो कॉमन कोल्ड को कॉज करता है। कहता है कि ये जो वायरसेस होते हैं एक्चुअली जो क्लासिफिकेशन किया गया है इनमें इनको कोई पर्टिकुलर स्थान नहीं मिला है। वही कहता है कि viruses haven't got a place in a classification since they are not true living. Actually चूँकि ये ट्रू लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं है, जैसा कि हम जानते हैं कि होस्ट सेल के आउटसाइड में ये जो है नॉन लिविंग होते हैं और ज्यों ही ये होस्ट सेल में एंटर करते हैं ये जो है लिविंग हो जाते हैं। तो कहता है कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में हम लोग जानते हैं, यानी वे ऑर्गेनिजम्स जिनमें जो है सेल स्ट्रक्चर होता है और किस प्रकार का सेल स्ट्रक्चर होता है उन चीज़ों के बारे में हम लोग जो है उस स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग जानते हैं। तो वायरसेस जो है एक्चुअली इनको ट्रू लिविंग नहीं कहा जाता, इसीलिए जो है क्लासिफिकेशन सिस्टम में जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है, पर्टिकुलरली अगर हम बात करें फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम की, तो उसमें जो वायरसेस को कोई पर्टिकुलर प्लेस नहीं दिया गया है।
देखिए जो वायरसेस होते हैं ये नॉन सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी अकोशिकीय जीवधारी। कैसे जीवधारी हैं? ये नॉन सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी विदाउट सेल वाले ऑर्गेनिजम्स ये होते हैं। और इनका कैरेक्टराइजेशन कैसे करते हैं, तो एक्चुअली जो है ये इनर्ट क्रिस्टलीन स्ट्रक्चर्स होते हैं। इनर्ट क्रिस्टलीन स्ट्रक्चर्स यानी कि ये इनर्ट होंगे, इनएक्टिव होंगे और क्रिस्टलीन होंगे, क्रिस्टलाइन होंगे अपनी स्ट्रक्चर में आउटसाइड द लिविंग सेल, यानी लिविंग सेल के बाहर में जो इनका कैरेक्टराइजेशन होगा, जो इनकी टेंडेंसी है वो कैसी है, ये इनर्ट होते हैं, ये क्रिस्टलीन होते हैं। तो इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स होते हैं लिविंग सेल के बाहर में। चलिए हम देखते हैं, कहता है कि नेक्स्ट पॉइंट कि once they infect a cell, यानी जब एक बार ये सेल को इन्फेक्ट कर लेंगे, जब भी ये अपने होस्ट सेल को कहिए कि ये जो है जब ये इन्फेक्ट कर लेंगे तो क्या होगा कि जो होस्ट सेल की मशीनरी होती है उसको ये ओवरटेक कर लेते हैं और फिर वहाँ पर क्या करते हैं, ये खुद में जो है रेप्लिकेट करने लगते हैं। तो होस्ट सेल के अंदर में ये जब रेप्लिकेट करने लगते हैं तो एज ए रिजल्ट जो है होस्ट सेल को ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं, होस्ट सेल को ये किल कर देते हैं और उसमें रेप्लिकेट करके अपनी जो संख्या है उसको तेज़ी से वो बढ़ाने लगते हैं। देखिए वायरसेस में लिविंग और नॉन लिविंग दोनों के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हमें पता चल रहे हैं और इसीलिए जो है वायरसेस को हम लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच की जो है कनेक्टिंग लिंक मानते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि viruses are connecting links between living and non living, यानी कि वायरसेस जो होते हैं वो लिविंग एंड नॉन लिविंग या लिविंग्स एंड नॉन लिविंग्स या living organisms and non living organisms के बीच की जो है कनेक्टिंग लिंक्स होते हैं या कनेक्टिंग लिंक होते हैं। चलिए हम नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं। कहता है viruses means venom और पॉइजनस फ्लूइड। अगर वायरस का मतलब देखा जाए तो ये वायरस का मतलब होता है विनोम, और विनोम क्या है तो यह पॉइजनस फ्लूइड होता है। वायरस का मतलब हुआ कि यह जो है एक प्रकार का पॉइजनस फ्लूइड होता है जिसको कि हम विनोम कहते हैं। वायरस नेम की बात करें तो जो वायरस नेम है वो दिया गया था पॉस्चर साहब के द्वारा, लुइस पॉस्चर, एल पॉस्चर भी आप कह सकते हैं। तो जो नेम वायरस है ये किसके द्वारा दिया गया था? पॉस्चर साहब के द्वारा दिया गया था। देखिए कि ये जो डीजे आइवनवस्की साहब हैं, डीजे आइवनवस्की, इन्होंने जो है कुछ माइक्रोब्स को पहचाना था जो कि टोबैको मोज़ेक डिजीज को कॉज करते हैं। यानी इन्होंने कुछ पर्टिकुलर माइक्रोब्स को पहचाना था जो कि टोबैको मोज़ेक डिजीज़ कॉज करने का काम करते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं। कहता है कि viruses were found to be smaller than bacteria. Very important, viruses जो होते हैं वो बैक्टीरिया से छोटे होते हैं। वायरसेस की जो साइज होती है वो बैक्टीरिया से छोटी होगी। कहता है कि because they pass through bacteria proof filters, यानी बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स जो थे, जो जिस ऐसे फिल्टर्स जिनसे बैक्टीरिया होकर के जो है बैक्टीरिया पास नहीं हो पाते थे, जिस फिल्टर से होकर के बैक्टीरिया पास नहीं हो पाते थे, नहीं कर पाए, उस फिल्टर से होकर के ये जो है वायरसेस पास कर लिए थे, यानी उसको जो है उस फिल्टर को क्रॉस कर लिए थे। तो इस तरह से इनके जो साइज है इसका कंफर्मेशन मिला कि वायरसेस की साइज जो है बैक्टीरिया से स्मॉलर होती है। कहता है कि एम डब्ल्यू बीजेरिंक डिमॉन्स्ट्रेटेड that, यानी देखिए एक साइंटिस्ट थे एम डब्ल्यू बीजेरिंक साहब, 1898 में इन्होंने डेमॉन्स्ट्रेट किया कि टोबैको प्लांट जो होता है तो इन्फेक्टेड टोबैको प्लांट्स जो होते हैं उनका जो एक्सट्रैक्ट होता है वो एक हेल्दी प्लांट को भी इन्फेक्ट कर सकता है। बिल्कुल सही है कि टोबैको प्लांट जो कि इन्फेक्टेड है वायरस से, तो उसका जो एक्सट्रैक्ट है वो एक हेल्दी प्लांट को भी अफेक्ट कर देगा। और इसको जो है उन्होंने कहा, यानी उस एक्सट्रैक्ट को क्या नाम दिया गया, वो जो पर्टिकुलर एक्सट्रैक्ट है जो इन्फेक्टेड प्लांट्स ऑफ टोबैको में होता है, तो उसको कहते हैं कॉल्ड, यानी एम डब्ल्यू बीजेरिंक साहब ने उस एक्सट्रैक्ट को क्या कहा, कहा कंटेगियम वाइवम फ्लूइडम। क्या नाम दिया उन्होंने इसको, contagium vivum fluidum, that is infectious living fluid. इसका मतलब क्या हो रहा है, इन्फेक्शस लिविंग फ्लूइड। ठीक है, चलिए हम बात करते हैं आगे। कहता है डब्ल्यू एम स्टैनले साहब, एक और साइंटिस्ट आए डब्ल्यू एम स्टैनले साहब 1935 में, इन्होंने ये बताया कि जो वायरसेस होते हैं उन्हें क्रिस्टलाइज किया जा सकता है। ठीक है, वायरसेस को क्या किया जा सकता था, क्रिस्टलाइज किया जा सकता था। और जो क्रिस्टल्स थे ये बिल्कुल बड़े-बड़े प्रोटीन्स के बने हुए होते थे, यानी जो क्रिस्टल्स थे वो किससे बने हुए होते थे, तो ये प्रोटीन्स से, मेनली जो है प्रोटीन से मिलकर के क्रिस्टल्स जो है बने हुए होते थे। ठीक है, एक्चुअली देखिए नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो कहता है कि viruses are inert inactive outside their specific host cell. ये जो वायरसेस होते हैं वो अपने स्पेसिफिक होस्ट सेल के बाहर में इनर्ट होंगे या इनएक्टिव होंगे, लेकिन अपने होस्ट सेल में एंट्री करते ही, एंटर करते ही ये एक्टिव हो जाते हैं। देखिए एक्चुअली जो वायरसेस होते हैं वो क्या होते हैं, ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। वायरसेस कैसे पैरासाइट्स होते हैं, तो ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। चलिए तो इसी के साथ जो है हम ये वायरसेस के बारे में जो इंट्रोडक्शन है इसको आज की क्लास को ओवर करते हैं। That's all, have a nice day, good lucks.